बाहुबली मुख्तार अंसारी ने अट्ठाईस मार्च को आखिरी सांस ली थी। इसके बाद तीस मार्च को उसे सुपुर्द खाक कर दिया गया। लेकिन इसी के बाद से सियासी हलचल भी तेज है और लगातार मुख्तार अंसारी के भाई ने और परिवारजनों ने ये आरोप लगाए हैं कि जेल के अंदर मुख्तार को जहर दिया गया, स्लो पॉइजन दिया गया। लेकिन पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में साफ हुआ कि हार्ट अटैक से मुख्तार अंसारी की मौत हुई है। फिलहाल परिवार ने अभी तक इस बात पर यकीन नहीं किया है और अभी भी लड़ाई लड़ना चाहता है। खैर, ये बात अलग है। लेकिन अगर मैं बात करूं सियासी मुद्दे की तो आपको याद दिला दूं कि एक अप्रैल को असदुद्दीन ओवैसी अचानक मुख्तार अंसारी के घर चले गए और घर जाने के बाद उन्होंने कई ऐसी बातें की जिससे सियासी बवाल मच गया। ओवैसी का अचानक मुख्तार अंसारी के घर जाना कई सारे सियासी मायनों से देखा जाने लगा। लेकिन इस बीच सवाल पूछे जाने लगे कि आखिर Akhilesh Yadav मुख्तार अंसारी से मिलने क्यों नहीं गए, तो अब इसका जवाब भी साफ हो गया है। जी हाँ, सात अप्रैल को Akhilesh Yadav मुख्तार अंसारी के परिजनों से मिलने गाजीपुर जाने वाले हैं। Akhilesh Yadav गाजीपुर में हेलीकॉप्टर से जाएं, इस बात की भी चर्चा तेज है, लेकिन फिलहाल इसकी कोई औपचारिक अनाउंसमेंट अभी तक नहीं हुई है। आपको एक बार फिर बता दूं, Akhilesh Yadav मुख्तार अंसारी के परिवार से मिलने सात अप्रैल को गाजीपुर जाने वाले हैं। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। देखते रहिए एबीपी लाइव।